तो बिहार में चुनावी सरगर्मी काफ़ी बढ़ गई है क्योंकि चार महीने बाद चुनाव है। आरोप प्रत्यारोप में tejashwi yadav और जेडीयू के नेता लगे हुए हैं, लेकिन चुप्पी साधे हुए हैं महागठबंधन के कुछ बड़े नेता। अभी मेरे साथ हैं वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो mukesh sahni। इनसे बात करते हैं कि चुप्पी का राज क्या है, कहीं खिचड़ी तो नहीं पक रही है। खबर आ रही है कि कोई खिचड़ी पका रहे हैं आप।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। और सब अपने अपने काम में बिजी हैं। सब अभी लॉकडाउन से बाहर आए हैं तो कुछ कुछ प्लान चालू है, तो, तो कुछ पटरी से उतर चुका था तो अभी उसको पटरी पर लाने का काम चल रहा है। सब अपने अपने स्तर पे लोग लगे हुए हैं, हम भी उसी में लगे हुए हैं।
सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है, बीजेपी बहुत जबरदस्त पीछा कर रही है mukesh sahni का, सच्चाई कितनी है?
अभी ये तो बात आप ही को पता है, सूत्रों से जानकारी मिल ही गया तो फिर हमसे क्यों पूछ रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है।
आप छिपा क्यों रहे हैं? बातचीत चलती रहती है, राजनीति में है तो कोई भी संपर्क कर सकता
लेकिन जब बात ही नहीं चल रहा तो फिर मैं क्या आपको बताऊं। आप जबरदस्ती बोलना चाहते हैं तो बोलिए, हम बोल देते, लेकिन ऐसी बात नहीं है।
है। नहीं, नहीं,
और फिर मैं अपना काम कर रहा हूँ। दोस्त यार हैं, बहुत सारे नेता हैं जो बीजेपी में है या जेडीयू में है, लोगों से बातचीत वगैरह सब होता है, नॉर्मल फॉर्मेलिटी जस्ट बिहार में कैसे क्या होगा इस, इसके लेके बात हो रहा है। कुछ लोग ऐसे हैं कि वहाँ से इधर आने का इंटरेस्ट रखते हैं कि हमको भी जगह बना दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आज देख रहे हैं कि महागठबंधन मजबूती से बिहार में कहीं ना कहीं नीतीश जी की वजह से नैया डूबने वाला है एनडीए का। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं संपर्क में है कि हमको भी एडजस्टमेंट कीजिएगा, ध्यान रखिएगा, तो इस तरीके का बात हो रहा है।
लेकिन खबर कोई दूसरी आ रही है मेरे पास। मेरे पास एक खबर आ रही है कि jitan ram manjhi जेडीयू में एडजस्ट होंगे, आप बीजेपी के साथ जाएंगे।
नहीं नहीं, मैं ऐसा कोई बात नहीं है, मैं अभी अपना काम कर रहा हूँ, ठीक है। और बीस इक्कीस तारीख के बाद दिल्ली में भी बैठक का अभी डेट कंफर्म नहीं हुआ, लेकिन ऑलमोस्ट ऐसा ही रहेगा इक्कीस तारीख के बाद।
दिल्ली में बीजेपी के नेताओं से बैठक है।
नहीं नहीं, बीजेपी के नेता से क्यों बैठक होगा, वहाँ पे राहुल गांधी जी से बैठक होगा।
कहाँ upendra kushwaha तो खोज रहे हैं राहुल और सोनिया गांधी को, अखिलेश सिंह से मिलकर आ गए, कोई कहाँ मिल रहा है उनसे?
नहीं, वो अभी तो आए कहाँ, वो दिल्ली में ही है।
हाँ, लेकिन मिला कोई नहीं अभी तक।
नहीं, अभी वो गोयल जी नहीं है ना दिल्ली में, दिल्ली में गोयल जी नहीं है। गोयल जी का मतलब अभी गुजरात में है, उन्नीस तारीख उनका
सोनिया गांधी राहुल गांधी तो हैं।
नहीं तो वो एक सिस्टम है, नेशनल पार्टी है, जब तक प्रभारी साथ में ना रहे और क्या बात होना, क्या चीज़ आगे डिसीजन होगा, तो उसके लिए तो प्रभारी का रहना।
ये बैठक तारीख तय हो गई है इक्कीस बाईस को।
हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं है, लेकिन ऑलमोस्ट इस तरीके का हमारे पास फ़ोन आया कि समय थोड़ा फ्री रखिएगा इक्कीस तारीख के बाद, तो हमने बोला ठीक है। तो बाकी
तो tejashwi yadav आप लोगों से बात नहीं कर रहे हैं तो आप लोग कांग्रेस को पकड़ रहे हैं।
किसने बोला कि हमसे बात नहीं कर रहा है? दीजिए,
तो भाई वो तो कह चुके हैं कि हम क्यों बात करेंगे, JagdanandSingh बात करेंगे।
बात कर रहे हैं ना, बस।
कोई तो बात कर रहे
तो कांग्रेस, कांग्रेस के पास क्यों दौड़ लगानी पड़ रही है आपको? क्योंकि आपको सीट मांगना है आरजेडी से, कांग्रेस थोड़े मांगना है
हमको सीट किसी से नहीं मांगना है, ये लिख लीजिए कि वीआईपी पार्टी को किसी से सीट नहीं मांगना है। मेरी इतनी सीट पे हम लड़ेंगे, इतनी सीट पे आप हमको समर्थन दीजिए, बाकी सीट पे हम आपको समर्थन देंगे। किसी से सीट थोड़े मांग रहे हैं हम लोग, क्यों मांगेंगे? दो सौ सीट, तैंतालीस सीट लड़ने का अधिकार तो हमको भी दिया है चुनाव आयोग ने, और दो सौ तैंतालीस राष्ट्रीय जनता दल को भी दिया है।
ना।
दो सौ
कितना, कितना सीट है जिस पर आप तैयारी कर रहे हैं?
हमारी तैयारी अभी दो सौ तैंतालीस पे चल रहा है, लेकिन एक हम इच्छा रखते हैं कि मतलब इतना सीट पे लड़ ले।
हाँ, नहीं, नहीं, कितना बता दीजिए प्लीज।
<laughs>
इच्छा, इच्छा बताइए, कोई बात नहीं।
अब तैयारी तो देखिए, हम तो पिछले बार भी बोले कि जितना हमारे हक बनेगा उतना हम नहीं मांगते हैं, और बैठेंगे हम लोग सब मिलके, हम, हम
आपका हक कितना बनता है?
हक भी हम समय आएगा तो हम बताएंगे, अच्छा नहीं लगेगा।
नहीं mukesh sahni जी, आप मांग मत करिए, हक तो बता दीजिए।
हम किसी से क्यों मांग करें? मैं बोला ना कि हम किसी से क्यों मांग करें, हम 243 सीट पे
आपका क्या हक बनता है? तब क्यों डर रहे हैं बताने से कि कितना सीट पर लड़ेंगे?
नहीं, वो एक बार बैठेंगे, कुछ कैलकुलेशन है उसको लेके बैठेंगे कि हम इतना सीट पर लड़ेंगे और बाकी का सीट पर हम आप लोगों को समर्थन देंगे।
सीट उसी सीट पर लड़ेंगे जिस पर आप लड़ना चाहते हैं।
हाँ, जिस पे हम लड़ना चाहते हैं, हमारी तैयारी हो रहा है ऑलरेडी, जीरो लेवल का हम तैयारी कर रहे हैं कुछ सीट को, उस सीट पे हम लड़ेंगे और हम अगला को दे देंगे ये सीट हम लड़ रहे हैं और इतने सीट पे आप हमको समर्थन दीजिए और बाकी का जो शेष सीट बचता है मैं आप लोगों को समर्थन दूंगा।
अच्छा, ज्यादा सीट मत बताइए, आप दो चार पांच सीट बता दीजिए कहां से आप लड़ रहे हैं।
अरे वाह।
सब मत बताइए, दो चार पांच बता दीजिए, उतना तो बता सकते हैं।
<laughs>
दो चार सीट, हाँ
दो चार सीट बता दे, मुजफ्फरपुर में गाय घाट और नाम बता दे तो अच्छा नहीं रहेगा, एगो तो बता दिए ना।
हाँ, दो चार बताइए ना, दो चार और बता दीजिए प्लीज।
<laughs> थोड़ा रणनीति वाइज सही नहीं रहेगा, ठीक है।
लेकिन आपने तय कर लिया कि इसी सीट पर लड़ना है, तैयारी शुरू हो गई।
हाँ, हमारी तैयारी होगा, ग्राउंड लेवल पे तैयारी चल रहा है, जीरो लेवल पे, और हम कुछ सीट सेलेक्ट कर लिए हैं। गठबंधन के जब भी लोग बैठेंगे तभी हम अपना इच्छा रखेंगे कि ये सीट पे हम बैठ लड़ेंगे, बाकी जगह हम आपको सहयोग करेंगे। बाकी कोई किसी से सीट थोड़े मांगने की बात करेगा।
लेकिन चर्चा ये चल रही है mukesh sahni जी कि upendra kushwaha शरद यादव की पार्टी का विलय हो रहा है कांग्रेस पार्टी में, और कांग्रेस पार्टी सीटों का, सीटों का तालमेल करेगी आरजेडी से सबके बिहाफ पर।
देखिए, राजनीति में कभी भी कुछ भी होता है और ये जानकारी मेरे पास अभी तक नहीं है, ठीक है। जैसे आप बोल रहे हो उसी तरीके से ऐसे सुनने के लिए मिलता है, तो संभावना कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो ये तो upendra kushwaha जी को सोचना है और या कांग्रेस पार्टी को सोचना है, तो सब स्वतंत्र है अपने पार्टी को आगे कैसे।
आपकी पार्टी अपने सिंबल पर चुनाव लड़ेगी या आप किसी दूसरे पार्टी के सिंबल पर भी चुनाव लड़ सकती है?
क्या आप भी कुछ भी पूछ दे रहे हैं?
नहीं, ये चल रही बात।
ये हमारी जो पार्टी है,
कांग्रेस पार्टी चाहती है कि हमारे सिंबल पर सब चुनाव लड़े छोटे दल।
बिल्कुल ही नहीं, कोई भी पार्टी पे सिंबल, हमारे अपने सिंबल पे चुनाव लड़ा जाएगा बिहार में, और हम किसी पार्टी के साथ हम नहीं हैं, हमारी अपनी पार्टी है और हमसे जो भी गठबंधन करेंगे उनके साथ हम हैं। बाकी वीआईपी पार्टी का अपना सिंबल पे चुनाव लड़ा जाएगा पूरे बिहार प्रदेश में।
तो mukesh sahni ने साफ कर दिया है कि इनकी पार्टी का विलय नहीं होने वाला है और होगा भी क्यों भाई, एक साल में तो इन्होंने पार्टी को जमा दिया है बिहार में और विधानसभा के उपचुनाव में अपना, अपनी ताकत भी दिखा दिया है, तो ये विलय करने वाले नहीं हैं। जैसे कि कांग्रेस की रणनीति है कि छोटे दलों को कांग्रेस में लाया जाए और फिर tejashwi yadav पर दबाव बनाया जाए, लेकिन सन ऑफ मल्लाह का कहना है कि उन्होंने चुन लिया है कि किन सीटों पर उनको चुनाव लड़ना है। महागठबंधन में रहेंगे भी तो उसी सीट पर चुनाव लड़ेंगे जहां पर ये तैयारी कर रहे हैं।